और ऐसा भी और सफर पर हमारे साथ हैं भोजपुरी कलाकार जय सिंह जी। तो आपसे सर ये जानना चाहेंगे कि जैसे आपने इतना संघर्ष किया जीवन में, तो संघर्षों का दौर कहाँ तक चला, उसके बाद आपको लगा कि अब थोड़ा सा मतलब जिंदगी थोड़ी सी आसान हो गई है, अब थोड़ा जो पटरी पे मतलब आपकी जो जिंदगी है एक अच्छे लेवल पे पहुंच गई है, तो कब ऐसा आपको मतलब महसूस हुआ?
नहीं, देखिए, ज़िंदगी आप जब तक जिएंगे संघर्ष में ही जिएंगे।
वो अब वो बात तो अलग है।
आज अगर रिलायंस या मुकेश अंबानी या अनिल अंबानी
हम्म
या मोदी जी आज प्रधानमंत्री हैं, लेकिन उनका जीवन हर दिन एक संघर्ष है।
हम्म हाँ वो तो है।
जीवन में संघर्ष कभी खत्म नहीं हो सकता और मुझे लगता है कि आपके अंतिम मुकाम तक नहीं खत्म होगा।
नहीं। हम्म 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 बिल्कुल।
तो और सच बात यह है कि इंसान को अंतिम समय तक संघर्ष करते भी रहना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म
अगर बेवजह कहते हैं ना, खाली दिमाग शैतान का घर, तो आपका दिमाग जिस दिन खाली होगा वो शैतान का घर हो जाएगा।
हम्म हम्म हम्म, जी।
तो आपको संघर्ष करना ही पड़ेगा।
हम्म हम्म। अच्छा, जिंदगी मतलब एक अच्छे उस पे पड़ाव पे है और एक काम मतलब लगातार आपके बैक टू बैक शूट चल रहे हैं, तो मतलब मजा तो काफी आता होगा। मतलब एक एक्टर जो मतलब देखिए, एक आम आदमी और एक जैसे कि कलाकार होते हैं, तो जब ये आम आदमी जब एक कलाकार को देखते हैं तो उन्हें लगता है एकदम मौज है, एकदम बढ़िया शूटिंग में जा रहे हैं ये वो जो भी। तो आपको क्या लगता है कि ये जो लोग सोचते हैं मतलब इतना ज्यादा, तो इसमें किस हद तक कितना सच्चाई है कि आप एकदम मस्ती में एकदम हमेशा एंटरटेनमेंट, ना कोई गम है आपको, ऐसा है क्या रियलिटी में?
ऐसा नहीं है, हर कलाकार भी इंसान ही होता है
जी। हाँ वो तो है।
और सुख दुख उसके एक सिक्के के दो पहलू हैं।
हम्म
जिसके जीवन में सुख है, यह है कि कलाकार अपना दुख जो है अपने तक ही सीमित रखता है।
हम्म हम्म जी।
अभी कई ऐसे किस्से हैं कि कोई स्टार शूटिंग कर रहा है, उसकी खबर आती है कि उसकी मम्मी या पापा कुछ हो गया, या कई कलाकार ऐसे हैं कि कुछ हो गया, लेकिन वो बेचारा अपने उस गम को भुलाकर आम जनता को न्याय दिलाने के लिए उसको एक उसको पूरा किए बगैर जाता ही नहीं है।
हम्म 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 हम्म
अभी बीच में मध्य प्रदेश में हमारे जो सुपरस्टार हैं पवन सिंह जी, उनका शो था और उसी दौरान उनके पिताजी एक्सपायर हुए थे।
जी। हम्म जी।
उन्होंने दोनों फर्ज को निभाया, वहाँ पर पिताजी का और शो करके फिर वहाँ गए हैं।
जी।
तो एक कलाकार का जीवन भी सुख दुख से ढिला हुआ होता है और और जब कलाकार हो जाए तो उस लोगों के एंटरटेनमेंट के लिए, उसको सुख देने के लिए कभी कभी अपने गम को घोंट कर पी जाना पड़ता है, इसलिए वो।
तो आपने तो बात बहुत ही गहरी बोली जो भी बताया। तो अच्छा, एक और चीज़ मैं जानना चाहूँगा कि जैसे आपकी लाइफ में कभी कोई ऐसा घटना घटित हुआ है जो मतलब अनबिलीवेबल, मतलब विश्वास करने लायक ही नहीं है, लेकिन लगता है कि कि ये जो घटना है ये आपको बार बार याद आती है, सबसे बड़ी बात ये है, ऐसा कोई घटना है आपके साथ?
ऐसी एक नहीं दो घटनाएं हैं
जी।
और शायद आपका ये रेडियो AMBEDKARNAGAR जो लोग सुन रहे होंगे वो मुझे अंधविश्वासी कहें या ये भी कहें कि अरे छोड़ो ये सब भौकाल है कई पहलवान ये भी आ जाएंगे कि हम हमको ले चलो हमारे साथ तो ऐसा नहीं हुआ।
जी, जी। जी,
लेकिन ये चीजें होती हैं, हो सकता है मेरे दिमाग के कॉन्शियस जो भी हो। एक तो घटना ऐसी कि जब मैं सातवीं क्लास में था, मेरा एक मित्र था रमेश, नेपाली था। सातवीं कक्षा छोड़े हुए तीन साल बीत चुका था, दसवीं में पढ़ रहा था मैं तो अपने घर के बगल से जा रहा था और अचानक उसकी याद आई कि आज ये दोस्त मुझे मिलता तो मैं उसके साथ हंसी मजाक करता।
जी।
और ये ऐसे कई बार मैं तो संजोग देखिए कि वो आदमी आगे मुझे, लड़का मुझे मिला, मेरे साथ हाय हेलो हुआ, दो पांच मिनट बातें हुई, इसके बाद वो चला गया। दूसरे दिन उसी क्लास का फिर एक लड़का मिला, मैंने कहा यार वो कल रमेश मिला था, तो मिलते उलते हो कि नहीं उससे? उसने बोला क्या? मैंने बोला यार रमेश मिला था। बोला क्या बात कर रहे हो यार, उसको तो गुजरे हुए तीन महीना हो गए। मेरे लिए वो बहुत शौक था कि पता नहीं दूसरा कोई दोस्त मिला हो जो मुझे उस आ, मेरी आंखों में, मेरे दिमाग में वही दिख रहा हो, मैंने वो समझ के बात किया हो क्या, लेकिन वो हादसा मैं आज भी नहीं भूल पाता हूँ। दूसरा हादसा ये कि मैं <clears throat> Mirzapur गया हुआ था। मिर्जापुर बनारस पहुंचा, बनारस से पीली कोठी, और पीली कोठी से कैलहाट में पहुंचा, मिर्जापुर से पहले ही है, और रात को बज गए दो। अब मैं शहरी आदमी, निश्चित तौर पर इस बियाबान जंगल रात को अंधियारे में भी जहाँ पे सू सा सट की आवाज आती हो, डर लगना जायज है। मैं एक कैलहाट से आठ किलोमीटर का सफर मैंने पैदल तय किया उस रात को, और चार किलोमीटर पे पहुंचा तो वहां एक नदी थी और नदी का पुल टूटा हुआ था और उसके ऊपर बांस का
पुल बना था
बना था। आप बिलीव नहीं करेंगे, मैंने दोनों पैरों पर नहीं, पैर और दोनों हाथ से उसको डर लग रहा था मुझे, हिल रहा था वो, उसको पार किया। थोड़ी दूर गया तो एक व्यक्ति साइकिल से मिला मुझे। मैंने कहा भाई चल रहा है तो मेरे को भी बिठा लो। उसने बोला बैठ जाइए।
बैठ के मैं तीन चार तीन किलोमीटर गया आगे।
हम्म हम्म
वहाँ से फिर मैं जिनके घर जाना था वहाँ गया, अपने ससुराल।
हम्म
तो वहाँ मेरी अजिया सास थी।
हम्म
रात को तो कुछ नहीं बोला उन लोगों ने।
हम्म
सुबह मेरे को बोला कि रतिया कैसे आया है?
हम्म
तो मैं बोला कि पुल के इस तरफ तक तो ऐसे आया और पुल के बाद किसी ने मुझे साइकिल से छोड़ा।
हम्म हम्म
उस पूरे गांव में बोला कि वो साइकिल वाला भूत ही इनको छोड़ा होगा,
हम्म।
हो सकता कोई अच्छा आदमी रहा हो, उसी ने बेचारे ने मुझे छोड़ा।
हाँ, बिल्कुल।
फिर लगे धार वार उतारने, लेकिन निश्चित तौर पर उस रात को मैं काफी डरा हुआ था।
हम्म
जितने गाने मुझे नहीं आते थे, मुखड़ा मुखड़ा डेढ़ सौ गाना गा डाला था चलते चलते।
हम्म हम्म हम्म
और उस दिन वो वो भी मैं सोचता हूँ तो एकदम सिहर जाता हूँ कि डर जो है वो आदमी के जीवन में ज़रूरी भी है।
हम्म, हाँ, हम्म हम्म
ये दो घटनाएं जो हैं मेरे जीवन में आज भी मुझे नहीं भूलता है।
भूलता नहीं है। चलिए, और भी बहुत सारी बातें करेंगे सर के साथ और ऐसी कहानियां भी जानेंगे सर से जुड़ी हुई। लेकिन उससे पहले जैसे सर, जब आप मतलब एक स्टार, मतलब जब आपको काम मिलना चालू हो गया था, एक अच्छे पड़ाव पे थे, तो वो समय हमें लगता है चिट्ठियों का था, जब चिट्ठियां आती थी। अभी तो व्हाट्सएप है, ऐसे किया टन्न से उधर पहुंचा, मैसेज देख लिया।
सोशल मीडिया में
तो वो समय में बल बात अलग ही थी। तो कैसे आप, मतलब आप भी चिट्ठी लिखते थे कभी?
मैंने चिट्ठी लिखी नहीं है, लेकिन आपको एक बहुत हंसमुख बात बता रहा हूँ कि मैं गांव से कभी कभार जब मुंबई जाता था तो गांव के दो चार छह लोग या उनकी पत्नियां चिट्ठी देती थी।
जी। हम्म हम्म जी
तो आज शायद जिन लोगों ने मुझे चिट्ठी दिया हो, अगर वो रेडियो AMBEDKARNAGAR सुन रही होगी तो वो जाने के बाद मुझे हो सकता है पीटे भी, लेकिन मैं उन लोगों को बता दूं कि कभी कभी मैं किसी की चिट्ठी खोल के पढ़ भी लेता था और फिर उसको उसी तरह से चिपका के और फिर रख देता था, तो काफी एक आनंद आता था।
जी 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 चिपका। जी। अच्छा, मतलब जब आप यहाँ से जाते थे तो चिट्ठी लेकर के जाते थे, दे देते थे।
जी हाँ, कुछ लोग दे देते थे कि वहाँ है पति है, भाई है, ये जो भी है, तो
जी। तो पति की चिट्ठी मतलब पति तक नहीं पहुंचती थी, आप उस, हाँ नहीं पहुंचती थी, उससे पहले ही आप पढ़ लेते थे।
नहीं पहुँचती थी।
तो क्या कितना एंजॉयमेंट मिलता था पहले ये बताइए आप।
थोड़ा सा कथा, काफी कथा और व्यथा, और उस उस चिट्ठियों के माध्यम से मुझे ये पता चला कि पत्नियां जो हैं अपने पति को किस आदर संस्कार से, किस नाम से पहले संबोधन करती हैं और इसके बाद जब निचवा थी तो उसमें कितना रोना होता है, कितना दुख होता है।
हाँ। आ, ये ये जो टॉपिक था ये काफी मजेदार था, लेकिन चिट्ठियों की बात हो रही तो सर कुछ कोई एक गाना हो जाए उस दौर का।
तो मैं समझता हूँ कि AMBEDKARNAGAR के इस जनपद के लोगों को इससे प्यारा गाना कोई नहीं मिलेगा।
जी हम्म
पंकज उधास जी का फिल्म का नाम है नाम, और गाने की बोल है चिट्ठी आई है आई है आई है।
जी, आई है। तो चलिए सभी मिलकर एंजॉय करते हैं इस प्यारे से गाने को। और हाँ, नाम मूवी तो हमें ऐसा नहीं लगता कि किसी ने नहीं देखा होगा, इतनी सुपरहिट मूवी थी। और हाँ, अगर नहीं देखे तो जाके देख लीजिए और गाने को भी देखिएगा। मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। सुनते रहिए रेडियो AMBEDKARNAGAR नब्बे पॉइंट चार एफ एम, सुनते रहो गुनगुनाते रहो। बस।
अरविंद चौबे जी और प्रेम राय जो बड़े भैया हैं वो प्रोड्यूसर हैं।
हम्म हम्म
इसके बाद अभी एक प्रिंस सिंह राजपूत भाई है मेरे, उनकी फिल्म है नरसिम्हा, जो इसकी शूटिंग लखनऊ में ही हुई है।
हम्म हम्म हम्म
सुजीत सिंह जी उसके डायरेक्टर हैं। ये फिल्में आने वाली हैं।
हम्म हम्म
और अभी मैं गोरखपुर में एक शूट करके आया हूँ कि हम यार हैं तुम्हारे, इसमें भी प्रिंस सिंह राजपूत, रूपा सिंह जी और इसके डायरेक्टर अजय गुप्ता जी हैं।
हम्म हम्म हम्म
गोरखपुर से मैं सीधे यहाँ अपने वहाँ पर आया हूँ।
हम्म
तो काफ़ी फिल्में कतार में आने वाली जिनमें बॉस, हम यार हैं तुम्हारे, नरसिम्हा, अभी हाल ही में मेरी एक फिल्म रिलीज हुई क्रैक फाइटर,
हम्म। अच्छा, क्रैक फाइटर मीन्स पवन सिंह जी की फिल्म जो थी, तो उसमें आपका क्या किरदार था
पवन जी की फिल्म। मिला जुला के एक ही किरदार है
जिसको सब जानते हैं?
जिसको सब जानते हैं एज ए विलन।
jay singh नाम ही काफी है।
जी
और आ, हम आपकी काफी फिल्मों को हमने देखा है, तो आ, उसमें जैसे कि बहुत सारी फिल्म है जिसमें सब में लगभग कैरेक्टर जो विलेन का ही है, तो उसमें किसी भी फिल्म में ऐसा नहीं लगता कि आपको जैसे कि वो रियल लाइफ में होना चाहिए था।
जी।
ऐसा हाई फाई विलेन हंटर से जा रहा है, इधर बंदूक है उधर बंदूक है, और ऐसा नहीं लगता कि ऐसा मुझे रियल लाइफ में भी होना चाहिए था।
नहीं, बिल्कुल नहीं होना चाहिए, क्योंकि रील और रियल लाइफ में ज़मीन आसमान का अंतर है।
हम्म हम्म
और जिन लोगों ने रील लाइफ को रियल लाइफ में जीने की कोशिश की है उनके लिए देखिए, आज मैं आपके स्टूडियो में बैठा हूँ, कल ही मैंने एक न्यूज़ देखी, शिवराज चौहान जी जो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, इन्होंने कहा बदमाश अपनी बदमाशी छोड़ दें या तैयार रहें।
हम्म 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 हाँ हाँ
इसके पहले हमारे योगी जी ने, है ना, योगी जी ने भी यही कहा।
हाँ हाँ हम्म हम्म
योगी जी के तो आते ही मेरे ख्याल से रियल लाइफ वाले सारे हंटर वंटर सब गायब हैं।
हम्म
और वही दशा हमारे महाराष्ट्र में, उद्धव ठाकरे जी के नाम से ही बदमाशी गायब हो जाती है।
मतलब ये कि बदमाशी चाहे जितना कर लें, लेकिन एक ना एक दिन उसका जो वो होता है, आ, मतलब लास्ट में अंजाम होता है वो बुरा ही होता है।
बहुत बुरा होता है, बुरा होता
तो आ, बहुत अच्छी बात आपने कही और लोगों को एक अच्छा संदेश भी दिया। तो इसी के साथ मैं और एक आपसे एक चाहूंगा कि आप अपने पसंद का कोई भी गाना एक फरमाइश करें जिससे हम लोग आपके पसंद के गाने को सुन सकें।
है। देखिए, मैं तो मोस्टली अपने जो फिल्म है उसमें जगजीत सिंह जी की गज़लें सुनता हूँ और एक गज़ल है, हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह, ये गज़ल है।
जी। बहुत अच्छा वो गजल है। हाँ हाँ।
और गज़ल का तो मैं बहुत शौकीन रहा हूँ। एक मेरे मित्र हैं गोपालगंज के कुमार निषाद जी, उनका एक गाना है, उनका एक एल्बम आया था, उस एल्बम में उनका एक गाना है, मैं भी तेरा बेटा हूँ मुझे भी सहारा दे, कश्ती मेरी डूब रही है मुझे भी किनारा दे।
जी। हम्म हम्म किनारा दे।
उस गाने को मैं बहुत सुनता हूँ।
तो चलिए सभी मिलकर एंजॉय करते हैं सर की पसंद का ये आने वाला गाना। सुनते रहिए रेडियो अंबेडकरनगर नब्बे पॉइंट रेडियो अंबेडकरनगर नब्बे पॉइंट चार एफ एम सुन रहे हैं और शो चल रहा है एक सफर ऐसा भी, और हमारे साथ आज सफर में है AMBEDKARNAGAR के फेमस कलाकार जय सिंह जी। तो आ, सर हम ये जानना चाहेंगे, जैसे भोजपुरी में लगभग आपने लगभग सभी एक्टरों के साथ काम कर लिया है, तो क्या कोई स्पेशल एक्टर ऐसे हैं जिनके साथ आपका कॉम्बिनेशन काफी अच्छा रहता हो, सबसे ज्यादा मतलब क्लोज आप ऐसा कुछ माने तो?
काफ़ी कलाकार हैं, खाली स्टार ही नहीं, इसमें प्रिंस सिंह राजपूत हैं, रूपा सिंह जी हैं, लोटा तिवारी हैं।
हम्म हाँ हाँ। जी जी जी।
लोटा तिवारी यहीं अपने बगल के कई सीरियलों में भी आते हैं, और स्वीटी सिंह हैं आजमगढ़ की।
हम्म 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 हम्म
मतलब कई सारे ऐसे कलाकार हैं जिनके साथ जब हम मिल के काम करते हैं तो काफ़ी अच्छा लगता है।
हम्म हम्म
और सबसे बड़ी बात होती है डायरेक्टर की।
हम्म
अभी कल्लू, अरविंद अकेला कल्लू जी हैं, उनके साथ मेरी एक फिल्म आ रही जान, ये हमने देहरादून में शूट की थी ये फिल्म।
हाँ हाँ। जान। हम्म हम्म
मतलब आप बीस बाईस दिन कैसे बीत जाता है पता ही नहीं चलता।
हम्म हम्म
मतलब सेट पर पूरा मस्त मस्ती वाला अंदाज है ना।
हम्म हम्म
अरविंद अकेला कल्लू जी भी वैसे ही एकदम, मतलब कई कई स्टारों से हैं जिनसे बहुत प्यारा संबंध है
हम्म हम्म। अ, हमने सुना है कि आपके साथ पवन सिंह की काफी अच्छी केमिस्ट्री बैठती है,
जी।
तो अ, थोड़ा पवन सिंह के बारे में कुछ कहना चाहेंगे आप रेडियो AMBEDKARNAGAR के माध्यम से?
माफ़ी चाहता हूँ, मैं पवन जी के बारे में कुछ नहीं बोल पाऊंगा क्योंकि पवन सिंह जी बहुत बड़े स्टार हैं
जी।
और इतने बड़े स्टार के आगे मैं बहुत छोटा सा स्टार हूँ।
हम्म
मतलब सूरज को दिया दिखाना हो जाएगा।
हम्म
तो पवन जी जग जाहिर है, जो भी हैं जग जाहिर है, तो उनके बारे में मैं कुछ बोलूं तो ये बहुत छोटा कलाकार उनके आगे
हम्म, बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। नहीं, उनके बारे में मतलब उनकी तारीफ, जैसे वो कैसे हैं, <laughs> बिहेवियर, जो भी चीजें आपके साथ शूट हुआ भी होगा, कई सारी फिल्में आपने की भी है, तो नेचर वाइज।
नहीं। काफ़ी फिल्में की हमने, काफ़ी फिल्में की है मैंने, और पवन जी से ज़्यादा उनके परिवार से मेरा काफ़ी लगाव है।
हम्म। जी
उनके चाचा जी हैं अजीत चाचा, जो एक ज़माने में बहुत प्यारे सिंगर हुआ करते थे।
जी।
मम्मी है, माता जी आज भी एक बेटे सा स्नेह है, बहन है मेरी, भाई है, रानू है, गुड्डू है, है ना, अशोक चाचा है।
हम्म जी। हम्म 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 हम्म
एक बहुत मतलब एक पारिवारिक रिश्ता है। मुझे लगता है कि एक मेरा ही परिवार है जो भोजपुर के आरा में रहता है और उन लोगों का आशीर्वाद सदैव मुझे मिलता रहता है।
हम्म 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 हम्म
तो पवन सिंह से ज़्यादा परिवार मुझे
हम्म
लगाव है उन लोगों से, और भगवान करे वो जहाँ रहें खुश रहें।
हम्म। जी आ, मेरी भी यही दुआ है। तो सर ये जैसे कि और मैं एक और सवाल आपसे करना चाहूँगा कि आपने निगेटिव कैरेक्टर बहुत सारे किए हैं तो मतलब निगेटिव के साथ साथ अगर आपसे बोला जाए कि कोई पॉजिटिव कैरेक्टर आपको करना है तो आप कौन सा करना चाहेंगे, किस तरीके का करना चाहेंगे?
जी,
बस एक इमेजिन करना है आपको।
मेरे पास मेरे पास एक ऑफर आया था, अभी पिक्चर बनी नहीं है लेकिन निश्चित तौर पर जब उस डायरेक्टर ने जो मुझसे बात की है
हम्म जी, हम्म
किन्नर के रोल के लिए
जी,
और जब उसने कहा तो मैं एकदम दिमागी रूप से सोचा कि किन्नर का कैसे अदा कर पाऊंगा मैं लेकिन फिर मैंने वो डायरेक्टर साहब को बोला हुआ है कि आप निश्चित रहिए, आपकी फिल्म में किन्नर ही विलन होगा और उस किन्नर के किरदार को मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको न्याय दिलाऊं उसके साथ करके, और आने वाले समय में निश्चित तौर पर उस किरदार को मैं करूंगा।
जी, हम्म जी, हम्म हम्म हम्म। मतलब उस किरदार को पूरा न्याय मिलेगा।
बिल्कुल।
तो आप लोगों ने सुना आ, सर की बातें। और सर अब एक और फिर आपसे गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर हिंदी गानों की बात करें तो भोजपुरी गाने तो सुन ही रहे हैं सब लोग, लेकिन एक भोजपुरी कलाकार से एक हिंदी गाने की अगर फरमाइश करें तो कौन सा गाना सुनना चाहेंगे सर?
बहुत प्यारा गाना है महुआ।
जी, महुआ,
महुआ दोनों ने किया था प्यार मगर मुझे याद रहा तो भूल गई, मैंने तेरे लिए जग छोड़ा और तू मुझको छोड़ चली।
हाँ, तो चलिए सभी मिलकर एंजॉय करते हैं रेडियो अंबेडकरनगर नब्बे पॉइंट चार एफ एम। सुनते रहो, गुनगुनाते रहो। को मार करके छुड़ाता है, तो ये स्टोरी कॉमन होती है। तो लेकिन अगर हम आपसे बात करें कि निगेटिव किरदार के अलावा आपको एक पॉजिटिव मतलब एक हीरो का किरदार मिला हुआ है, तो आपको किस हीरोइन के साथ काम करने में सबसे ज्यादा अच्छा लगेगा?
पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि विलेन का जो किरदार होता है सही मायने में अगर लोग फिल्म देखने जाते हैं समाज में सामाजिक लोग, तो उनको विलन के उस किरदार को बहुत ध्यान से देखना चाहिए, क्योंकि सही मायने में विलन जो होता है समाज को एक सीख देता है कि आप कुछ भी करो लेकिन जीवन में विलन मत बनो, क्योंकि आपका अंत बहुत बुरा होगा जैसे इस विलन का होता है।
जी, जी, हम्म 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 हम्म
समाज में जो सारी पीड़ाएं हैं, जो अपने आप को गैंगस्टर, गुंडा, अपराधी मानते हैं, उनको फिल्म के गैंगस्टरों से सीख लेनी चाहिए कि आपका अंत इसी तरह बहुत बुरा होगा जिस तरह से मेरे हर फिल्मों में होता है।
हम्म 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 हम्म
मैं आपको बता रहा हूँ, मैंने एक फिल्म की थी ओढ़निया कमाल करे, उसमें मेरी लास्ट में पवन सिंह हत्या कर देते हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो मेरे एक गांव वाला वो सूरत में रहता है आकाश सिंह, उसने मुझे फ़ोन किया कि भैया मैं बहुत रोया हूँ।
हम्म हम्म। हम्म।
बोले क्यों रोए? बोले आप जब फिल्मियों में मर जाते हैं मुझे अच्छा नहीं लगा।
हम्म। <laughs> सही है, सही है।
तो समाज को विलन से सीख लेनी चाहिए कि, और सही में हर विलन, कोई भी विलन हो, उसको एक सीख के रूप में लेना चाहिए।
बिल्कुल। हम्म। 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 हम्म।
रही बात ये कि अगर पॉजिटिव रोल मिलता है तो आप किस अभिनेत्री के साथ, तो लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि इंडस्ट्री में जितनी भी अभिनेत्रियां हैं सब बहुत आदरणीय सम्माननीय हैं।
हम्म। हम्म। हीरोइन के साथ। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
मैंने एक फिल्म की थी शेर सिंह, उसमें लेकिन मुझे बहुत कम मौका मिला।
हम्म। हम्म।
अगर भविष्य में कभी मुझे ऐसा लगा कि किसी के साथ काम करना है तो मैं सहर्ष, हमारी बहुत प्यारी और एकदम चुलबुली हीरोइन है आम्रपाली दुबे जी, अगर वो नहीं भी करना चाहेंगे तो मैं उनसे कहूँगा आम्रपाली जी मुझे आपके साथ एज एन हीरो का काम करना है।
हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म।
और मुझे नहीं लगता आम्रपाली जी इतनी अच्छी हैं, इतनी प्यारी हैं शब्दों में भी और लोगों के व्यवहार में भी।
जी जी। हम्म। हम्म।
तो मेरा तो आपके सवाल का जवाब यही है कि आम्रपाली जी के साथ मैं दिली इच्छा है कि उनके साथ फिर से काम करूं।
हम्म। जी। जी।
जी
तो आ, ये जो आ, आपने बताया, तो हमने भी आम्रपाली जी की कई सारी फिल्में देखी हैं, वाकई काफ़ी अच्छा किरदार निभाती हैं वो, और माशाअल्लाह बहुत खूबसूरत हैं, ये कहने वाली बात ही नहीं है <laughs> फिर भी, और आपके मैसेज को हम उन तक पहचान पहुंचाने की कोशिश भी करेंगे। <laughs> ठीक है। तो आ, बातें तो बहुत सारी होती रहेंगी, लेकिन कुछ किस्सा आपसे जानना चाहेंगे बचपन का, ठीक है, कि आ, बचपन में भी शौक था मतलब एक्टर बनने का?
बिल्कुल था, बचपन से था, हर नौजवानों की तरह मेरे दिल में भी था कि एक्टर बनना है।
बचपन से ही? अच्छा। तो मुंबई में जो मतलब जिस तरीके से आपने बताया कि हालात, किस हालात से आप गुजरे हैं, तो ऐसे हालात से होकर के उसके बाद आप इतनी बड़ी सोच कैसे रखते थे?
आप इनको देखिए, अभी बॉलीवुड में हमारे एक भाईजान आए हुए हैं, उनके संघर्ष को अगर आप देखेंगे,
हम्म।
अच्छा नाम है उनका,
पंकज त्रिपाठी,
पंकज त्रिपाठी जी, तो काफ़ी मेहनत करके आए हैं।
हम्म।
बजरंगी भाईजान में जिन्होंने किरदार निभाया है,
नवाजुद्दीन सिद्दीकी साहब।
हम्म।
नवाजुद्दीन सिद्दीकी साहब, अगर उनके दुख को आप देखेंगे तभी जाके पता चलता है कि सोना आग में तप के ही कैसे एक्टर बनता है।
जी। जी। बिल्कुल।
और मैं तो सलाम करता हूँ नवाजुद्दीन साहब को कि उन्होंने जितना संघर्ष किया, जितना गरीबी झेली और फिर आज जिस मुकाम पर है,
हम्म। हम्म।
तो अगर इतना सहने की शक्ति जिसमें है तो हर उस युवक को सोच रखनी चाहिए कि मैं खूब आगे बढ़ूं।
हम्म। हम्म। नहीं, सोच नहीं रखेंगे तो पहुंचेंगे कैसे?
जी
तो पहले तो सोच ही जरूरी है।
नहीं, दो चीज़ें होती हैं कि जैसे अगर मैं सोच लूँ कि अभी मुझे ताजमहल खरीदना है तो बिकाऊ तो है नहीं वो, तो ऐसी सोच का भी कोई मतलब नहीं है।
हम्म। हम्म। <laughs> हाँ, ऐसी सोच का भी कोई मतलब नहीं है, बिल्कुल।
जी। तो सोच वही रखिए जो कि पूरा हो जाए और उसमें आप कर्म करके उसको पूरा कर लें।
हम्म हम्म। हम्म हम्म,
जी।
अच्छा, तो अ, जो आने वाली आपकी फिल्म है, जैसे कि बात करें आपने भी गोरखपुर में शूट किया, तो गोरखपुर में जो फिल्म शूट किया वो क्या नाम है उसका?
हाँ, गोरखपुर में जो शूटिंग चली उसका नाम है हम यार हैं तुम्हारे, जिसके राइटर हैं वीरू ठाकुर, प्रिंस सिंह राजपूत हैं उसमें, ब्रिजेश त्रिपाठी जी हैं, रूपा सिंह जी हैं, स्वीटी सिंह हैं,
हम यार हैं तुम्हारे। तो वीरू ठाकुर। जी। जी। हम्म हम्म। हम्म
नैन्सी पांडे जी हैं।
जी।
काफ़ी मतलब एक बहुत भरी भरी फिल्म है। धामा वर्मा जी हैं, बहुत प्यारी फिल्म है।
हम्म हम्म। अ, उसमें आपका रोल क्या है?
मेरा उसमें एक बच्चा यादव का करेक्टर है जिसका अलग ही ट्रैक है।
हम्म हम्म।
एक लड़का मेरी बहन से प्यार करता है और जब देखता है कि मैं उसके विवाह के विपरीत हूँ तो उसको लेके भाग जाता है।
हम्म हम्म हम्म
भागने के बाद फिर मैं उनको उसका पीछा करके, उसमें हीरो जो प्रिंस सिंह राजपूत जी हैं उनका कहना था कि उनका दोस्त है, उससे प्यार करता तो वही भगाते हैं।
हम्म हम्म
तो फिर बीच में वही लास्ट में जो फिर उनका ये आदमी पकड़ा जाता है, उनको मार पीट के यूँ सारा, मतलब बहुत भयंकर किरदार है और काफ़ी जीवंत दिखेगा पर्दे पर।
हम्म, जी। जी, ये कब तक रिलीज होगी लगभग?
इसमें अभी तो पोस्ट प्रोडक्शन होगा, शूटिंग चली रही है, दो तीन महीने तो जाएंगे कम से कम।
अच्छा। जी, तो आपका शेड्यूल मतलब अ, पूरा हो गया है शूट का?
जी, मेरा शेड्यूल पूरा हो गया है।
ओके। मतलब अ, और ये किस प्लेटफॉर्म पर मतलब थिएटर्स में आएंगे?
ये हमारे भोजपुरी के जितने भी जितने भी थिएटर्स हैं पूरे वर्ल्ड में, इसका जो जितने भी हैं, नेपाल में, मुंबई में, लंदन में भोजपुरी की शूटिंग हो रही है, कई ऐसे बैंकॉक वगैरह हैं सब।
जितने भी थिएटर्स हैं। हम्म हम्म, भोजपुरी, बिल्कुल बिल्कुल। आजकल तो भोजपुरी भोजपुरी उस जो लोगों के पहले वो जहन में था वो चीज़ अब नहीं रहा है, क्योंकि अब एक काफी हायर लेवल पर काम हो रहा है। नए नए जो गाने आ रहे हैं, मूवी आ रही है, उसकी क्वालिटी एक मतलब बॉलीवुड को टक्कर दे रही पूरी।
नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल, इन्होंने अपनी भोजपुरी के जितने भी निर्माता निर्देशक हैं, इन लोगों ने अपना एक ट्रेंड चेंज किया है।
एक अलग ही पहचान। हम्म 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 हम्म,
बीच में कुछ छिछोरे टाइप के जो निर्देशक आए थे उन्होंने अश्लीलता की भरमार कर दी थी, तो उन सबको एक अभी अभी जितने भी डायरेक्टर प्रोड्यूसर हैं उन लोगों ने एकदम नकार दिया है।
हाँ हाँ, बिल्कुल। हम्म हम्म
आइटम सॉन्ग वगैरह उसमें प्रतिबंधित कर दिया है।
हम्म हम्म
अगर है भी तो साफ सुथरी और स्वच्छ फिल्में भोजपुरी में बन रही हैं, जो आने वाले समय में भोजपुरी को एक नया प्लेटफॉर्म देंगी और भोजपुरी को निश्चित तौर पर विश्व की आठवीं सूची में दर्ज करने के लिए सरकार मजबूर हो जाए।
हम्म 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 जी। अब आपको तो पता ही होगा, जहां तक हमें भी पता है कि जो पवन सिंह का गाना था लॉलीपॉप करके था, वो वर्ल्ड लेवल पे कितना चला है वो हर कोई जानता है। वर्ल्ड फेमस ये गाना था, मतलब अ, जो कि अंग्रेज लोग इस पर डांस करते थे। तो ये मतलब भोजपुरी का एक लेवल वहां तक पहुंचना।
मैं जिस दिन ये गाना शूट हो रहा था पवन जी का, इस गाने को जाहिद अख्तर जी ने लिखा।
जी,
लेकिन पवन जी का एक सबसे अच्छी बात यह है कि अपने गानों को वो खुद बैठ के उसका म्यूजिक सुनते हैं, गाना सब करते हैं।
हम्म। जी हम्म। हम्म।
तो ये जाहिद अख्तर जी गाना लिख रहे थे पहाड़गंज होटल हाई लाइफ में, तो मैं वहाँ था।
हम्म। जी।
तो उन्होंने पवन जी खुद बैठे, काफ़ी चेंजेस किए।
हम्म।
फिर एक गोविंद विद्यार्थी जो वेब कंपनी के लिए काम करते थे, मनोज मतलबी जी है, चारों लोगों ने उस गाने पर काम किया।
जी। हम्म। जी।
और फिर इसका वीडियो शूट होने का जब समय आया तो उस एल्बम के सातों गाने हमने शूट कर लिए थे, पवन जी ने कर लिया था।
हम्म। जी। जी।
तो आठवां गाना जब ये करना था तो पवन जी काफी थके हुए थे, उन्होंने बोला यार छोड़ा यार, हमें न करो गाना हटा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो गोविंद जी ने बोला कि नहीं भैया एक ही गाना बचा कर, अच्छा तो चलो तानी तो एक के साथ करो।
हम्म।
और उस गाने को एक बार में एक ही कैमरा उठा और शूट हुआ।
हम्म।
तब शायद पवन जी ने भी ये कल्पना नहीं की थी कि यह गाना वर्ल्ड लेवल पर जाकर उनको चांद तक ले जाने में सक्षम होगा।
नहीं की थी इतना फेमस होगा, हम्म। बिल्कुल।
यही होता है कि जब भाग्य उदय होने वाला होता है तो ऐसा ही होता है।
हम्म।
और महादेव जी के आशीर्वाद के बिना कोई भी अपने आप को कुछ समझ ले, जय सिंह हो या कोई और, ये संभव नहीं है कि वो कुछ कर सके।
हम्म। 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 हाँ, जब ये होता है कि जब परमात्मा चाहते हैं तो
आप निश्चित तौर पर आपके पास सत्तर अस्सी परसेंट आपका भाग्य होना चाहिए और भाग्य आपके कर्म से बनता है और कर्म आपको महादेव जी देंगे, तब जाके आप आगे बढ़ पाएंगे।
हम्म। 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 हाँ, वो तो है ही। बिल्कुल। तो बातें तो और सारी करेंगे सर से, लेकिन जैसे कि ये शो रेडियो का कोई भी शो हो, इंटरटेनमेंट होना तो बहुत ज़रूरी है, और आज तो इंटरटेनमेंट का भंडार ही है पूरा, तो गाने के बिना थोड़ा सुना सुना लगता है। कोई एक और गाना आपकी पसंद का हो जाए तो और मजा आएगा।
लॉलीपॉप सुना दीजिए।
बिल्कुल। तो चलिए सभी मिलकर पवन सिंह के इस फेमस गाने को सुनते हैं। मिलते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद। रेडियो अंबेडकर नगर नब्बे पॉइंट चार एफ एम।